नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं TV9 डिजिटल और मैं हूं रवि पाठक। आज हम बात करेंगे भारत और पाकिस्तान के बारे में। भारत के बारे में थोड़ी बहुत होगी, लेकिन मेन जो बात होगी वो होगी पाकिस्तान के बारे में, क्योंकि पाकिस्तान में सत्ता परिवर्तन हुआ है। पाकिस्तान में नए प्रधानमंत्री आए हैं जिनका नाम है Shehbaz Sharif. इन तक हम पहुंचेंगे, लेकिन शुरुआत करेंगे उन्नीस सौ सैंतालीस से, यानी कि आज़ादी के उस दिन से जब भारत और पाकिस्तान दोनों को ही आज़ादी मिली, लेकिन भारत लगातार विकास करता चला गया और जो पाकिस्तान है वो बर्बादी के रास्ते पर निकल गया। बर्बादी हम क्यों कह रहे हैं, आप धीरे धीरे जब वीडियो में आगे बढ़ेंगे तो आप खुद ही समझ जाएंगे कि कैसे बर्बादी पाकिस्तान में आती चली गई। आगे बढ़ते हैं। ये उन्नीस सौ पचास की तस्वीर है। भारत उन्नीस सौ पचास में ही गणतंत्र बन गया था। गणतंत्र मतलब रिपब्लिक। हमें हमारा संविधान मिल गया था और अपने संविधान के हिसाब से काम करना हमने शुरू कर दिया था। लेकिन जब बात पाकिस्तान की आती है तो पाकिस्तान हमेशा से ही हमसे पीछे रहा है। उन्नीस सौ छप्पन में जाकर के इन्हें संविधान मिला, यानी कि लगभग सैंतालीस से लेकर छप्पन, मतलब आठ नौ साल बाद। ऐसा क्यों हुआ वो हम आपको बताएंगे, लेकिन समझ लीजिए कि तब तक पाकिस्तान में क्या था। उन्नीस सौ छप्पन तक क्या था कि गवर्नर जनरल हुआ करते थे, यानी कि राष्ट्रपति नाम की कोई चीज नहीं थी, गवर्नर जनरल हुआ करते थे। चार गवर्नर जनरल रहे हैं पाकिस्तान में छप्पन तक। और स्टेट ऑफ द हेड जो है, स्टेट ऑफ द हेड ये हुआ करते थे ब्रिटिश मोनार्क, यानी कि अंग्रेज शासक, यानी कि जिस तरीके से अंग्रेज चलाते थे शासन को, कुछ उसी तरीके से पाकिस्तान में उन्नीस सौ छप्पन तक शासन चलता रहा। और यही वजह है कि वहीं से वहीं से जो है कहानी शुरू हो गई पाकिस्तान में सत्ता परिवर्तन की, तख्ता पलट की, एक को गिराना दूसरे को उठाना, और पावर की जो लड़ाई है वो चलती चली है। और आज तक यही पावर की लड़ाई पाकिस्तान में देखने को मिल रही है। कैसे, वो समझिए। आजादी के बाद क्या हुआ, उन्नीस सौ अड़तालीस में ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, ये तस्वीर है Jinnah की, यानी Jinnah का देहांत हो गया। पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में एक वैक्यूम सा आ गया, यानी कि उस टाइम पाकिस्तान संभल नहीं पाया, उसको पता नहीं था कि हमको कैसे क्या करना है। हालांकि भारत में भी जो है गांधी जी की हत्या कर दी गई थी, लेकिन भारत मजबूत था हमेशा से ही, और भारत में पता था कि हमको कैसे क्या करना है, क्योंकि संविधान हमारा लगभग आधा तैयार हो चुका था। उन्नीस सौ पचास में हम संविधान के हिसाब से काम भी करने लगे। लेकिन यहां पर क्या हुआ कि ख्वाजा नजीमुद्दीन, जब Jinnah चले गए, उनका जब देहांत हो गया, तो ख्वाजा नजीमुद्दीन जो है ये मुस्लिम लीग के अध्यक्ष थे। Jinnah जब गवर्नर जनरल बने थे तो इनको जो है मुस्लिम लीग का अध्यक्ष बना दिया गया था उन्नीस सौ सैंतालीस में, यानी कि जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ था। ये जो है पूर्वी बंगाल से आते थे। पूर्वी बंगाल का मतलब ये हुआ, जब पाकिस्तान को बांटा गया था तो एक पश्चिमी पाकिस्तान यानी कि पीछे की तरफ जम्मू कश्मीर के ऊपर जो आप देखते हैं, और दूसरा पाकिस्तान जो बांग्लादेश जो आज की डेट में है। तो ये उसी पूर्वी बंगाल से ही आते थे ख्वाजा नजीमुद्दीन। इनको जो है गवर्नर जनरल बना दिया गया, यानी कि Jinnah की जगह ये आ गए। और पहले प्रधानमंत्री जो पाकिस्तान के हैं वो थे Liyaqat Ali खान। इनकी खास बात यह है कि ये जब भारत था, यानी कि आज़ादी से पहले, ये जो है भारत के वित्त मंत्री भी रह चुके थे, और उसके बाद ये पहले प्रधानमंत्री बने पाकिस्तान के। मुहाजिर इनको कहा जाता था। मुहाजिर का सीधा मतलब ये होता है कि जो भी लोग उस टाइम जब उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश को बांटा गया, यानी कि भारत का जब बंटवारा हुआ, पाकिस्तान अलग हुआ, तो भारत से जो लोग यानी कि भारत के जो मुस्लिम थे वो जब पाकिस्तान में गए तो भारतीय मुस्लिमों को पाकिस्तान में मुहाजिर कहा जाता था। इनके साथ दिक्कत ये थी कि पूर्वी बंगाल के थे। पूर्वी बंगाल को लेकर के हमेशा से पाकिस्तान में एक अजीब सी स्थिति रही है, वो बताऊंगा आगे, धीरे धीरे समझते समझते चले जाएंगे। मुहाजिर इनको कहा जाता था। इनकी कोशिश ये थी कि जो संविधान है, यानी कि जल्द से जल्द पाकिस्तान को एक संविधान दिया जाए और फिर उसके हिसाब से पाकिस्तान किस तरीके से आगे बढ़ेगा, कैसे उनका देश चलेगा, उसकी कोशिश में ये लगे हुए थे Liyaqat Ali. ये पूर्वी बंगाल से थे तो इनके लिए पूर्वी बंगाल एक बड़ी चुनौती थी। अब आगे चल के क्या कैसे हुआ वो आप समझिए। ये 1948 की बात है जब देहांत हो गया था Jinnah का। ये समझने की कोशिश कीजिए पाकिस्तान में क्या हुआ उस वक्त से, जो मैं आपको बता रहा था। ये जो आप देख रहे हैं ये रेडक्लिफ लाइन है, ये ये जो इलाका है ये ईस्ट पाकिस्तान, और ये जो आपको दिख रहा है ये ये वेस्ट पाकिस्तान। यहां पर जंग क्या थी दोनों के बीच में। सबसे खास बात पहले आपको जो जानकारी है वो दे देता हूं। यहां पर पूरे पाकिस्तान की जो 55% आबादी है वो रहती थी पूर्वी पाकिस्तान में, यानी कि पूर्वी बंगाल में। तो यहां बच गए सिर्फ 45%। लेकिन जो कॉन्सेप्ट था पाकिस्तान का वो यही था कि यहां से बंटवारा होगा और ये जो पूरा इलाका है पाकिस्तान में चला जाएगा। तो पावर को लेकर हमेशा इसलिए लड़ाई होती थी कि इनकी आबादी ज्यादा है, जो नेता थे वो यहां से थे, यानी पाकिस्तान में जो भी उस वक्त राजनीति में थे वो नेता इस ये जो वेस्ट जो वेस्ट पाकिस्तान जो है यहां चाहते थे कि ये सेंटर हो। तो यहां और यहां यानी कि इन दोनों के बीच में एक पावर की जंग होती थी हमेशा ही। इनका ये दलील ये, ये देते थे कि यहाँ पे जो है हिंदुओं की आबादी बहुत ज़्यादा है इस इलाके में, यानी कि पूर्वी बंगाल में हिंदुओं की आबादी बहुत ज़्यादा है। अब पाकिस्तान को अलग किस वजह से किया गया था? एक मुस्लिम राष्ट्र के आ, मुस्लिम राष्ट्र की सोच के साथ अलग किया गया था कि हम एक मुस्लिम राष्ट्र बनाएंगे। लेकिन अब ये ये सोचते थे कि यहाँ पे तो हिंदू ज़्यादा है, तो मुस्लिम राष्ट्र के प्रति मुस्लिम राष्ट्र के प्रति ये जो है उतने वफादार होंगे या नहीं होंगे, इसको लेकर डाउट था। इसलिए इनको जो है एक साइडलाइन करने की कोशिश की जाती थी हमेशा यहाँ से, यानी कि इनको जो है पावर सेंटर में नहीं आने दिया जाता था। तो इसकी जंग हमेशा से रहती थी और ये चुनौती थी उस टाइम ख्वाजा नजीमुद्दीन के लिए। इस बीच क्या होता है कि उन्नीस सौ इक्यावन में रावलपिंडी में अक्टूबर का महीना होता है, Liyaqat Ali जो एक रैली करने जाते हैं और रैली में इनको गोली मार दी जाती है और इनकी मौत हो जाती है। तो यहां पर क्या हुआ कि प्रधानमंत्री की मौत हो गई उन्नीस सौ इक्यावन में, फिर एक नई स्थिति पैदा हो गई जो 1948 में पैदा हुई थी। इनके जाने के बाद क्या हुआ, जो ख्वाजा नजीमुद्दीन थे ये गवर्नर जनरल थे, इनको प्रधानमंत्री बना दिया गया, ये प्रधानमंत्री बन गया। अच्छा देखिए, उस टाइम में चुनाव वुनाव वहां कुछ होते नहीं थे, सब कुछ अपने हिसाब से चीजें चलती थी क्योंकि ब्रिटिश जिस हिसाब से करते थे। तो ये बन गए पाकिस्तान के दूसरे प्रधानमंत्री।
अब यहाँ पे क्या जंग हुई, मैं हमेशा से यही बता रहा हूँ कि पाकिस्तान में पावर की लड़ाई थी और सबसे बड़ी बात वहाँ पर गवर्नर जनरल वर्सेस प्रधानमंत्री की लड़ाई हमेशा से रही है और यहाँ से वो आपको आसानी से समझ में आ जाएगी। जब ये गवर्नर जनरल का पद इन्होंने छोड़ा तो ये बन गए प्रधानमंत्री। यहाँ पे जंग इसलिए वर्सेस हो गई क्योंकि गुलाम मोहम्मद जो है ये बन गए गवर्नर जनरल। ये तीसरे गवर्नर जनरल बने क्योंकि पहले Jinnah, दूसरे ये और तीसरे ये। इन दोनों के बीच में जो है पावर को लेकर के एक जंग शुरू हो गई, क्योंकि ये जो है बड़े ही शांत स्वभाव के आदमी थे। एक तो पूर्वी बंगाल से थे, तो जब कोई पूर्वी बंगाल से है तो उनको ऐसे ही अहमियत बहुत ज़्यादा नहीं दी जाती है। दूसरी चीज़ ये थी कि ये शांत स्वभाव के थे तो इनको बेसिकली इसलिए बनाया गया था गवर्नर जनरल कि भाई ये आएंगे तो इनसे हम अपने हिसाब से काम करवा लेंगे। कौन लोग सोचते थे, जो पंजाब, पाकिस्तान के पंजाब के जो नेता थे वो सोचते थे कि इनको हम अपने हिसाब से मोल्ड कर सकते हैं, इनसे हम जैसा चाहे वैसे काम करवा सकते हैं। पाकिस्तान पहुंच गया उन्नीस सौ तिरपन में। उन्नीस सौ तिरपन में क्या हुआ, जो पंजाब प्रांत है ये पूरा पंजाब प्रांत में हो गया यहाँ पे बवाल। उन्नीस सौ तिरपन पंजाब प्रांत में हो गया बवाल। जमाते इस्लाम जो है ये एक संगठन था जो चाहता था कि पूरा पाकिस्तान जो है वो इस्लाम के हिसाब से चले, यानी कि कट्टरवादी संगठन। इसने क्या किया, जो अहमदिया मुसलमान थे, इनका ये मानना था कि अहमदिया मुसलमान जो हैं वो कट्टरपंथी नहीं होते। वहाँ पे बहुत तरीके के मुसलमान थे जो भारत से गए थे, वो मुहाजिर थे, अहमदिया मुसलमान पहले से थे, जमात इस्लाम जो बहुत कट्टर थे। तो इन्होंने यहाँ पे इनको लेकर के एक मांग की कि इनको जो है गैर मुस्लिम बता दिया जाए, यानी कि इनको जो है गैर मुस्लिम करार दे दिया जाए। इन्होंने सरकार से मांग की। सरकार कौन, यानी कि ख्वाजा नजीमुद्दीन जो कि प्रधानमंत्री थे, उनसे ये मांग की गई कि भैया जो गैर मुस्लिम है, माफ़ कीजिएगा, जो अहमदिया मुसलमान है इनको गैर मुस्लिम कहा जाए और देश जो है वो शरिया के हिसाब से चले। नजीमुद्दीन ने ये बात नहीं मानी। नजीमुद्दीन ने कहा कि भाई ऐसा नहीं हो सकता। उसके बाद क्या हुआ, जब बात नहीं मानी गई तो जमात इस्लाम जो है उन्होंने अहमदिया मुसलमानों के साथ मार पिटाई शुरू कर दी और दंगे भड़क गए पूरे पंजाब प्रांत में। ये बात जब नजीमुद्दीन ने मना कर दिया तो ये जो गुलाम मोहम्मद थे ये आ गए एक्शन में। इन्होंने क्या किया कि भाई पंजाब के सीएम को जो है बर्खास्त कर दिया, यानी कि पंजाब के सीएम, पंजाब जो प्रांत है वहां का अपना सीएम था, तो उनको बर्खास्त कर दिया कि भैया तुम्हारे यहाँ दंगे हो रहे हैं, तुम नहीं संभाल पा रहे हो, इनको हटा दिया। फिरोज खान को नया सीएम बनाया गया पंजाब का। इस बीच में क्या हुआ, इन्होंने इनसे कहा नजीमुद्दीन से कि भैया आप इस्तीफा दीजिए, क्योंकि आपसे भी जो है काम हो नहीं रहा है, आप जो है संभाल नहीं पा रहे हैं, जो स्थिति है उसको आप कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। इन्होंने इस्तीफा देने से मना कर दिया। उन्होंने कहा कि मैं नहीं दूंगा इस्तीफा, क्योंकि ये जो मांग है वो मैं नहीं मान सकता, इस मांग के हिसाब से पाकिस्तान नहीं चलेगा। इन्होंने इस्तीफा देने से मना कर दिया। जब इन्होंने इस्तीफा देने से मना किया तो इन्होंने अपनी पावर का इस्तेमाल किया, क्योंकि उस टाइम गवर्नर जनरल के पास बहुत ज़्यादा पावर हुआ करती थी। इन्होंने इनको बर्खास्त कर दिया।
नजीमुद्दीन की सरकार खत्म, बर्खास्त। अब क्या हुआ, पंजाब में इन्होंने सेना लगा दी, पंजाब में मार्शल लॉ लगा दिया गया, पंजाब को कर दिया गया सेना के हवाले, और लेफ्टिनेंट जनरल आजम खान को जो है वहां की कमान दे दी गई, यानी कि पंजाब अब तुम संभालो, पंजाब में जो बवाल हो रहा है वो सेना के हवाले कर दिया, यहाँ पे तुम बवाल शांत करो, और इनको जो है इस्तीफा देना पड़ गया, यानी कि ये चले गए। अब क्या हुआ, उन्नीस सौ तिरपन में मोहम्मद अली बोगरा, क्योंकि ख्वाजा नजीमुद्दीन जा चुके थे, तो मोहम्मद अली बोगरा को जो है नया पीएम बनाया गया। पूर्वी पाकिस्तान में बवाल शुरू हो गया। इस बीच अभी तक बवाल चल रहा था पंजाब में अहमदिया मुसलमान और जमात इस्लाम के बीच में, लेकिन यहाँ क्या हुआ, पूर्वी पाकिस्तान यानी कि वो हिस्सा जो अब बांग्लादेश बन चुका है, वहां पे हो गया बवाल। वहां पे बवाल इसलिए हुआ क्योंकि वहां पे बांग्ला भाषी लोग जो हैं, जो बांग्ला बोलने वाले लोग थे, वो काफ़ी ज़्यादा थे। और मैंने आपको पहले ही बताया कि पचपन प्रतिशत आबादी पूरे पाकिस्तान की जो है वो पूर्वी बंगाल में रहती थी, यानी कि उनका वर्चस्व वर्चस्व पॉलिटिकली नहीं था लेकिन आबादी के हिसाब से था। तो उन्होंने कहा कि भैया बांग्ला भाषा को जो है मान्यता दो, यानी इसको आप मान्यता दो कि पाकिस्तान में बांग्ला भी एक राष्ट्रीय भाषा भाषा कहलाएगी। लेकिन वहाँ पे ऐसा हुआ नहीं, उर्दू जो है वो राष्ट्रीय भाषा रखी गई थी क्योंकि मुस्लिम राष्ट्र की कल्पना की गई थी। उन्नीस सौ छप्पन में हालांकि मान्यता मिल गई तीन साल बाद, इसकी कहानी क्या है वो बताएंगे। लेकिन उस बीच क्या हुआ, जब ऐसा ये जब मना कर दिया गया कि भैया नहीं दी जाएगी उन्नीस सौ तिरपन में, तो पूर्वी बंगाल में एक फ्रंट खड़ा हुआ, यूनाइटेड फ्रंट। कुछ जो वहाँ के स्थानीय लोकल लीडर्स थे उन्होंने मिलकर के एक फ्रंट बनाया, यानी एक मोर्चा बनाया, उसका नाम रखा यूनाइटेड फ्रंट। और इनकी जंग किससे हुई? मुस्लिम लीग, जो कि पाकिस्तान में पावर में थी। तो United Front versus Muslim League की जंग उन्नीस सौ तिरपन में शुरू हो गई। उन्नीस सौ चौवन में क्या होता है, पूर्वी पाकिस्तान में चुनाव होते हैं। पूर्वी पाकिस्तान में चुनाव होते हैं, पाकिस्तान में नहीं, यानी कि जो पाकिस्तान का पूर्वी पाकिस्तान है वहां पर चुनाव होता है। वहां पर क्या होता है, यूनाइटेड फ्रंट की जीत हो जाती है, जो नया मोर्चा बना था मुस्लिम लीग के खिलाफ वो जीत जाता है, मुस्लिम लीग की हार हो जाती है। इसके बाद क्या होता है कि ये सरकार बनाते हैं। अब भाई जब जीते हैं तो सरकार तो बनाएंगे ही, तो इनके सरकार बनाने से पहले ही पूर्वी पाकिस्तान यानी जो पूर्वी बंगाल है, पूर्वी पाकिस्तान अभी तक उनका नाम नहीं रखा गया था, पूर्वी बंगाल ही कहा जाता था। वहां पर क्या हुआ, दंगे भड़क गए। दंगे भड़के तो गवर्नर साहब जो हैं इन्होंने वहां पे लगा दिया गवर्नर रूल, यानी कोई सरकार नहीं रहेगी, गवर्नर रूल रहेगा, गवर्नर का गवर्नर का रूल रहेगा, यानी एक तरीके से आप राष्ट्रपति शासन कह सकते हैं, लेकिन वहां पे राष्ट्रपति थे नहीं तो गवर्नर थे, तो गवर्नर का रूल रहेगा। Iskander Mirza, Iskander Mirza को आप सभी लोग जानते होंगे, बाद में इनका जिक्र होगा, बड़े पैमाने पर जिक्र किया जाएगा, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि Iskander Mirza को भेज दिया गया पूर्वी पाकिस्तान यानी कि पूर्वी बंगाल के, आप जाइए वहां की स्थिति को संभालिए, वहां पर जो बवाल हो रहा है उसको शांत कीजिए। यूनाइटेड फ्रंट केंद्र में आता। अब देखिए यहां तक की कहानी आप समझ गए।
जब एक प्रांत में चुनाव हुए तो प्रांत में सत्ता में बैठता कौन? United front. इनको नहीं बैठने देने के लिए क्या किया गया, वहां पर कराए गए दंगे। दंगे भड़के तो गवर्नर ने कहा, क्या कहा कि भैया अब गवर्नर रूल रहेगा। Iskander Mirza को भेज दिया गया वहां पर कि जाइए, यानी कि सेना के अधिकारी को भेज दिया गया कि भैया आप जाइए। प्रांत की बात हो गई, लेकिन सेंटर में भी तो कोई बैठेगा। अगर वहां से कोई चुनाव जीता है तो सेंटर की जो असेंबली है वहां भी तो कोई ना कोई बैठेगा। तो वहां अगर बैठते यूनाइटेड फ्रंट के नेता तो फिर दिक्कत ये होती कि वो बात करते पूर्वी बंगाल की, क्योंकि वो वहीं से जीत करके आए हैं। ऐसा जो पश्चिमी बंगाल, पश्चिमी पाकिस्तान के लोग हैं वो चाहते नहीं थे। तो उन्होंने क्या किया कि भाई असेंबली को भंग कर दिया। पावर थी, कोई संविधान नाम की कोई चीज़ तो थी नहीं, तो ठीक है जी असेंबली हो गई भंग। असेंबली भंग हो गई तो फिर कोई बैठेगा ही नहीं, यानी कोई सिटिंग ही नहीं होगी, असेंबली काम ही नहीं करेगी, खत्म हो गया। हालांकि ये लोग चले गए हाई कोर्ट में। अब भाई जब ये चुनाव जीत करके आए हैं तो इनका हक बनता है वहां पर जाने का, लेकिन इन्होंने तो असेंबली को भंग कर दिया, ये चले गए हाई कोर्ट। हाई कोर्ट ने कहा कि भाई नई असेंबली बनाओ, यानी कि ऐसा कोई फैसला नहीं दिया कि इसी असेंबली में लोग बैठेंगे, उन्होंने कहा कि नई असेंबली तैयार करो। तो ये फैसला दिया गया हाई कोर्ट की तरफ से, उन्नीस सौ चौवन की बात है। तो गुलाम मोहम्मद ने एक टैलेंटेड कमेटी बनाई तीन लोगों की। उन तीन लोगों में कौन थे? हुसैन शहीद सुहरावर्दी, जनरल अयूब खान, ये 1955 की बात है, और Iskander Mirza जो कि पूर्वी बंगाल का कमान जिनको दिया गया था, पूर्वी पाकिस्तान के आधिकारिक नाम इसी दौरान रखा गया जब इनको टैलेंटेड कमेटी में रखा गया था। ये पश्चिमी पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट। अब देखिए 1955 में क्या हुआ, एक दो तीन, इन तीन लोगों की एक कमेटी बना दी गई और इनसे कहा, क्योंकि असेंबली तो थी नहीं, तो इनसे कहा गया कि किस तरीके से देश चलेगा आप लोग तय कीजिए। उधर दूसरी तरफ संविधान पे काम चल रहा था, क्योंकि जो संविधान समिति है वो अपना काम कर रही थी, देश किस तरीके से चल रहा था वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो इन तीनों को बताया गया कि कैसे कैसे क्या होगा। इन तीनों की मदद ली गई गुलाम मोहम्मद खान जो कि राष्ट्रपति गवर्नर जनरल थे, उन्होंने ली। अब आगे क्या हुआ, पश्चिमी पाकिस्तान को इन ये तीनों जब आए तो उन्होंने क्या किया कि पश्चिमी पाकिस्तान में बना दिया एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट और इसका नाम रख दिया पूर्वी पाकिस्तान। यहां पर जाकर के इनका नाम रखा गया है, यानी कि जो पूर्वी बंगाल था उसका ऑफिशियल नेम रखा गया पूर्वी पाकिस्तान। 1955 की बात है। अब कैसे खेल होता है पाकिस्तान में वो समझिए। यानी पाकिस्तान में हमेशा से खेल होता आया है, सत्ता जो है वो परिवर्तन जो है वो आसानी से हो जाया करता था स्टार्टिंग में, अभी भी हो जाता है, आप लगातार देख ही रहे हैं। उस वक्त क्या हुआ, जो गुलाम मोहम्मद जो कि गवर्नर जनरल थे, ये गए थे विदेश यात्रा पे। गुलाम मोहम्मद ये चले गए थे विदेश यात्रा पे, तो Iskander Mirza को जो है इनको बनाया गया था कार्यकारी गवर्नर। अब जब इनको कार्यकारी गवर्नर बनाया गया था तो इन्होंने क्या किया, इनके हाथ में पावर आई, तो इन्होंने मोहम्मद बोगरा जो कि पीएम बने थे उनको और गुलाम मोहम्मद इनको, इन दोनों को जो है बर्खास्त कर दिया, क्योंकि कार्यकारी गवर्नर थे, गवर्नर के हाथ में पावर थी, इन्होंने दोनों को बर्खास्त कर दिया और नया पीएम बनाया इन्होंने चौधरी मोहम्मद अली को।
और इन्हीं के कार्यकाल में, यानी कि चौधरी मोहम्मद अली के ही कार्यकाल में पाकिस्तान को नया संविधान मिला, जो कि मिला 1956 में, जो मैं आपको पहली स्लाइड में जो मैंने आपको बताने की कोशिश की थी, यानी कि जब हमने शुरुआत की थी तभी मैंने आपको बताया था कि 1956 यानी कि लगभग 8 से 9 साल लग गए थे पाकिस्तान को अपना पहला संविधान मिलने में। पहला इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि बहुत बार बदलाव किए गए संविधान में और कोई संशोधन टाइप बदलाव नहीं थे, पूरा का पूरा संविधान बदला गया था। कैसे वो भी बताऊंगा। तो 1956 में जो है पाकिस्तान को पहला संविधान मिला, चौधरी मोहम्मद अली जो वहाँ के प्रधानमंत्री उस वक्त बने थे उनके कार्यकाल में। ये आप तस्वीरें देख रहे हैं नेशनल पार्लियामेंट की। Iskander Mirza राष्ट्रपति बन गए थे क्योंकि गुलाम मोहम्मद को उन्होंने बर्खास्त कर दिया थे, खुद बन गए राष्ट्रपति। 1956 की बात जो मैं बता रहा था, नेशनल पार्लियामेंट का गठन किया गया, संविधान बना। तो नेशनल पार्लियामेंट जैसे कि भारत में अपना संसद है, ऐसे ही वहां पे एक नेशनल पार्लियामेंट या नेशनल यानी राष्ट्रीय पार्लियामेंट, जिसमें पूरे राष्ट्र की बात होगी, पूरे पाकिस्तान की बात होगी। 300 सीटें रखी गई थी, एक सौ बासठ सीटें रखी गई थी पूर्वी पाकिस्तान यानी कि बंगाल से, जिसे बाद में पूर्वी पाकिस्तान बोल दिया गया था, पूर्वी बंगाल, और 138 सीटें रखी गई थी पश्चिमी पाकिस्तान से। दो पाकिस्तान जो बताया था एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट और पूर्वी पाकिस्तान जो बांटे गए थे, उन्हीं दोनों के आधार पर 300 सीटों कर दी गई, एक सौ बासठ, एक सौ अड़तीस। पाकिस्तान में जो पाकिस्तान को नाम दिया गया पाकिस्तान इस्लामिक रिपब्लिक, क्योंकि संविधान आ गया और संविधान आने के बाद जो पाकिस्तान है वो बना रिपब्लिक। जो हम बात करते थे 1950 में भारत रिपब्लिक बन गया था, लेकिन पाकिस्तान नहीं बना था, तो पाकिस्तान 1956 में बना और पाकिस्तान इस्लामिक रिपब्लिक बना। ठीक, तो यहाँ पर जब पाकिस्तान को अपना संविधान मिल गया तो यहाँ पर क्या किया गया, जो गवर्नर जनरल का पद है उसको हटा दिया गया और उसकी जगह कर दिया गया राष्ट्रपति का पद। और जो Iskander Mirza है वो बन गए पाकिस्तान के पहले राष्ट्रपति और आखिरी गवर्नर जनरल। अब यहाँ पर क्या होता है, जब संविधान बना तो उसमें ये नियम रखा गया कि जो राष्ट्रपति हैं उनके पास उतनी पावर नहीं होगी, यानी कि प्रधानमंत्री को भी ज़्यादा पावर दी गई और कैबिनेट मेंबर्स को भी, यानी कि जो चुन करके सरकार आएगी उनको ज़्यादा पावर दी गई, राष्ट्रपति को उतनी पावर नहीं दी गई। उन्नीस सौ सत्तावन में क्या होता है, चौधरी मोहम्मद अली जो पीएम थे, इनके खिलाफ जो है अविश्वास प्रस्ताव आ जाता है, ये चले जाते हैं। इसके बाद आते हैं हुसैन सुहरावर्दी। हुसैन सुहरावर्दी कौन, जो तीन जो कैबिनेट बनाई गई थी, टैलेंटेड कैबिनेट में तीन लोग जो थे, एक तो Iskander Mirza चले गए ऊपर, ये आ गए हुसैन सुहरावर्दी, इनको बनाया गया एक साल के लिए प्रधानमंत्री। मतलब बनाया गया था एक साल का नहीं पता था, एक साल बाद इनको भी हटा दिया गया। इब्राहिम इस्माइल को बनाया गया, पचपन दिन रहे बेचारे चले गए। इसके बाद फिरोज खान को जो है पीएम बनाया गया। फिरोज खान कौन, जिनको पंजाब की कमान दी गई थी बाद में, जब पंजाब में हो रहे थे बवाल, यानी कि पंजाब में जब बवाल हुआ था और जब ख्वाजा नजीमुद्दीन जब उसको हैंडल नहीं कर पाए थे, तो यहाँ पे जो है फिरोज खान को कमान दी गई थी, तो इनको जो है सेंटर में ले आया गया और ये बन गए पीएम।
पावर की लड़ाई जो है, ये ये पूरी कहानी क्यों हुई है? ये सिर्फ पावर की वजह से। अब एक के बाद एक प्रधानमंत्री आ रहे थे, जा रहे थे, आ रहे थे, जा रहे थे, कोई साल भर तो कोई पचपन दिन। तो Iskander Mirza की इमेज ये बन गई पाकिस्तान में कि भैया ये है तानाशाह, Iskander Mirza है तानाशाह। अब क्या हुआ, जनरल अयूब खान जो है, ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, जनरल अयूब खान इनकी कैबिनेट में थे और बहुत ही सीनियर मेंबर थे। इन्होंने क्या किया, Pak Army में भी थे, Pak Army चीफ थे ये। तो पाकिस्तान में जो पहली बार शुरुआत हुई तख्ता पलट की, वो यहीं से हुई, क्योंकि Iskander Mirza को लेकर पूरे पाकिस्तान में ये माहौल बन चुका था कि यह तानाशाह, किसी भी पीएम को टिकने नहीं देते हैं। तो जनरल अयूब खान जो है ये आर्मी चीफ थे और कैबिनेट के भी मेंबर थे, तो इन्होंने क्या किया, तख्ता पलट कर दिया, यानी इनको गुड बाय बोल दिया। और उन्नीस सौ अट्ठावन में पाकिस्तान में जो है मिलिट्री शासन लगा दिया गया, मार्शल लॉ लगा दिया गया, और दस साल तक, दस साल तक जो है जनरल अयूब खान ने पाकिस्तान पर राज किया, यहां से लेके अड़सठ वड़सठ तक। अब देखिए बांग्लादेश मुक्ति आंदोलन इसी बीच जो है वो शुरू हो जाता है। बांग्लादेश मुक्ति आंदोलन यानी कि बांग्लादेश को अलग करने की बात ये शुरू हो जाती है इन्हीं के टाइम पर। दस साल तक इन्होंने राज किया और यहां पर जो है बांग्लादेश मुक्ति आंदोलन जब शुरू हो गया तो बहुत ज्यादा बवाल हुआ और आखिरकार अयूब खान को अपना पद छोड़ना पड़ा। उन्नीस सौ उनहत्तर में जो है ये पद छोड़कर चले गए और 1970 में इसके बाद जो है, यानी कि अब तक तो मिलिट्री शासन था, इसके बाद जो है 1970 में पहली बार चुनाव होते हैं पाकिस्तान में। और यहां पर क्या था कि याया खान, क्योंकि अयूब खान जा चुके थे तो याया खान जो है वो राष्ट्रपति बन गए थे। अब यहां पर क्या होता है कि 1970 में जो है पाकिस्तान में पहली बार नेशनल असेंबली के चुनाव कराए जाते हैं। नेशनल असेंबली यानी कि राष्ट्रीय लेवल पर चुनाव होता है। इससे पहले जो असेंबली थी उसमें कोई चुन करके नहीं गया था। अब क्या है, पाकिस्तान में पहली बार 1970 में चुनाव होता है राष्ट्रीय लेवल पर। इसमें क्या होता है, ईस्ट और वेस्ट, जैसा कि पहले से हम बता के चल रहे हैं, शुरुआत में ये हो गया था कि भाई ईस्ट पाकिस्तान अलग है, वेस्ट पाकिस्तान अलग है। तो यहाँ पर क्या होता है, ईस्ट पाकिस्तान यानी कि जो पूर्वी बंगाल वाला जो इलाका था, यहाँ पर आवामी लीग थी ये, और वेस्ट पाकिस्तान में पीपीपी यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। इन तीनों के बीच में, माफ कीजिएगा, इन दोनों के बीच में चुनाव हुए। ये जनाब जो है एक सौ इकसठ सीटें थी पूर्वी बंगाल में, जो मैंने आपको पहले बताया था, एक सौ इकसठ में से एक सौ साठ सीटें ये जीत गए, क्योंकि बांग्लादेश, वो बांग्ला मुक्ति आंदोलन चल रहा था, इनका पूरा वहां पे जोर था, वर्चस्व था, तो एक सौ साठ सीटें जो है इनको मिल गई। एक सीट खाली है, हार गए, हारे नहीं, उस एक सीट पे चुनाव ही नहीं हुए थे, कुछ कारण था।
ये इक्यासी सीटें यहाँ पर इनको मिली वेस्ट पाकिस्तान में। अब क्या हुआ, जब भाई आप बहुमत के साथ आए हैं तो आप सत्ता में आएंगे, यानी कि आप सरकार बनाएंगे, लेकिन यहाँ पर फिर खेल कर दिया गया। ये कहा गया कि अवामी लीग जो है इनको सिर्फ पूर्वी पाकिस्तान में ही सीटें मिली है, इनको पश्चिमी पाकिस्तान में तो इनका कोई जनाधार ही नहीं है, तो फिर ये कैसे पूरे पाकिस्तान पर राज कर सकते हैं, मतलब कैसे ये सरकार चला सकते हैं। तो इसको लेकर क्या हुआ, शेख मुजीबुर रहमान जो अवामी लीग से जीत करके आए थे ये लीड कर रहे थे, और इधर जो इक्यासी सीटें जीती थी पीपीपी, ये थे जुल्फिकार अली भुट्टो। शेख मुजीबुर रहमान के खिलाफ जुल्फिकार अली भुट्टो जो हैं, जो पीपीई यानी कि जो वेस्ट पाकिस्तान में जीते थे, ये खेल कर देते हैं, याया खान के पास जाते हैं और कहते हैं कि भैया ये तो इनका तो सिर्फ जो जनाधार है वो पश्चिमी पाकिस्तान में है और पूर्वी पाकिस्तान में तो इनको एक भी सीट नहीं मिली है, हालांकि बहुमत ज़रूर है पूरे पाकिस्तान की मिला ले तो, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि हम इनको जो है सत्ता में बैठते हैं। तो यहाँ पर क्या खेल हुआ, इनकी इनकी और इनकी, यानी कि तीनों याया खान, जुल्फिकार अली भुट्टो और शेख मुजीबुर रहमान, इन्होंने जो है मध्यस्थता की और इन दोनों को बिठाया और बात करने की कोशिश की गई कि आप लोग आपस में तय कर लीजिए कि कैसे क्या करेंगे। कुल मिलाकर के इनकी तरफ से जो है इन्होंने पैरवी की कि आप जीते ज़रूर हैं, लेकिन ऐसी ऐसी ये बात अपनी रख रहे हैं, आप लोग आपस में समझौता कीजिए कि कैसे क्या करेंगे। मुजीबुर रहमान ने मना कर दिया कि भैया ऐसे नहीं हो सकता, हम जब जीते हैं तो हम बैठेंगे। तो कुल मिलाकर यहाँ पर सेना भी यही चाहती थी कि भाई पश्चिमी पाकिस्तान से, पूर्वी पाकिस्तान से कोई ना आए। जो पश्चिमी पाकिस्तान में यानी कि जो पंजाब वाला जो इलाका था, जो पंजाब प्रांत, सिंध प्रांत, ये सब जो थे यहाँ के भी जो है यहाँ पर वर्चस्व था इनका, तो ये भी नहीं चाहते थे कि जो पूर्वी बंगाल यानी पूर्वी पाकिस्तान के जो लोग हैं वो सत्ता में आए। तो इन्होंने क्या किया कि शेख मुजीबुर रहमान ने मना कर दिया कि नहीं भैया हम कोई समझौता नहीं करेंगे, हम तो बैठेंगे बैठेंगे। तो याया खान ने जो है, इन्होंने जुल्फिकार अली भुट्टो ने याया खान से कहा कि आप जो है गैदरिंग ही मत कराइए, यानी कि जो पार्लियामेंट है, जो संसद है, उसमें आप गैदरिंग ही मत कराइए सारे नेताओं की। तो गैदरिंग नहीं हुई, उससे क्या है मुजीबुर जो मुजीबुर रहमान है वो हो गए नाराज़। अब क्या था कि बांग्लादेश मुक्ति आंदोलन तो वहां पर चल ही रहा था, जब मुजीबुर रहमान को सत्ता में नहीं आने दिया गया तो फिर इन्होंने जो है और उग्र रूप अपना लिया और जो है मुक्ति आंदोलन को और ज़्यादा तेज कर दिया। यानी कि अब वो चाहते थे कि अब हम यहाँ पर नहीं रह सकते क्योंकि हमारी बात नहीं मानी जा रही है, चुनाव जीतने के बाद भी हमको तवज्जो नहीं दी जा रही है, तो अब हमको अलग होना है। कुल मिलाकर यहाँ पर ये ठान लिया गया था और यहीं से बांग्लादेश मुक्ति आंदोलन जो है वो और उग्र हो गया। 1970 में चुनाव हुए थे, 1970 की कहानी आपको बताई। एक साल बाद, यानी एक साल नहीं कुछ ही महीनों बाद जो है 1971 में क्या होता है कि अवामी लीग के खिलाफ, यानी अवामी लीग यानी कि मुजीबुर रहमान, मुजीबुर रहमान क्योंकि वहां पर लीड कर रहे थे, लगातार जो है प्रोटेस्ट कर रहे थे, ये है मुजीबुर रहमान, तो इनके खिलाफ जो है सेना उतार दी गई। अब जब सेना उतार दी गई तो मुजीबुर रहमान को जो है गिरफ्तार कर लिया गया। पूर्वी पाकिस्तान में जो है लगातार उग्र आंदोलन चल रहा था, सेना को लगाया गया, तो सेना ने क्या किया कि भाई मुजीबुर रहमान को जो है गिरफ्तार कर लिया गया और ढाका में, यानी कि उस वक्त ढाका जो अब बांग्लादेश की राजधानी है, तो ढाका उस वक्त जो पूर्वी पाकिस्तान में हुआ करता था, वहां पर गोली कांड हुआ। गोली कांड कैसे हुआ कि वहां पर जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे, जो युवा थे, उनके ऊपर गोलियां चलाई गई और इसमें कई लोगों की जो है मौत हो गई थी।
और आज भी जो है ये जो कई लोगों की ढाका में जो गोलीबारी हुई, इसमें जो मौत हुई, तो उनकी आज भी जो है उनकी प्रतिमाएं जो हैं वो लगाई गई हैं। ढाका में आज की डेट में भी इनके नाम पर एक म्यूजियम बना हुआ है जिसमें उनकी प्रतिमाएं लगी हुई है कि वो किस तरीके से प्रोटेस्ट कर रहे थे और कैसे उनके ऊपर गोलीबारी की गई, तो उनके स्टैचूज बनाए गए हैं। खैर, यहाँ पर क्या होता है, जब इतनी बड़ी कहानी वहाँ पर हो जाती है, यानी कि पाकिस्तान की आर्मी वो अटैक करने लग जाती है अवामी लीग, लीग पर, तब जो है यहाँ पर होती है भारत की एंट्री। भारत से मदद मांगते हैं वो लोग कि हमारी मदद कीजिए। भारत जब यहाँ पर एंट्री करता है तो फिर जंग होती है भारत और पाकिस्तान के बीच में, और फिर पाकिस्तान के टुकड़े हो जाते हैं, यानी कि पूर्वी पाकिस्तान अलग हो जाता है, उसको बना दिया जाता है बांग्लादेश। और जब यहाँ पर याह्या खान, यानी कि ये जब भारत से जब करारी शिकस्त का सामना करना पड़ता है तो फिर ये इस्तीफा दे देते हैं। अब 1971 में जब याह्या खान चले जाते हैं तो जुल्फिकार अली भुट्टो ये बन जाते हैं राष्ट्रपति। अब इनको एक नया संविधान चाहिए था, जिस संविधान में इनको लगे कि मेरे पास पावर रहे, तो ये थोड़ा सा संविधान में बदलाव करते हैं। बदलाव क्या समझिए कि नया संविधान ले आते हैं। ये क्या करते हैं कि राष्ट्रपति के पास पावर कम कर देते हैं और पीएम के पास जो है प्रधानमंत्री को ज्यादा पावर दे देते हैं, और 1973 में खुद पीएम बन जाते हैं। कई लोगों को जेल में डाल देते हैं, जो लोग इनका विरोध करते हैं कि भैया ऐसा क्यों हो रहा है, उनको ये डाल देते हैं जेल में। 1977 में जो है फिर से चुनाव होते हैं, चार साल बाद 1977 में दोबारा से चुनाव होते हैं, और यहां पर क्या है, पीपीपी जो है वो जीत जाती है। अब पीपीपी कैसे जीतती है कहानी समझिए। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई ये लोगों को जेल में डाल रहे हैं, खुद पीएम बन गए थे अपनी मर्जी से, लोगों को जेल में डाला, तो उसके बाद आखिर ये जीत कैसे गए, चुनाव कैसे हुआ और चुनाव में ये जीत कैसे गए। तो उन्होंने ये सोचा था कि हम चुनाव कराएंगे और चुनावों में करेंगे धांधली और हम खुद को जीता हुआ साबित कर देंगे। कैसे? क्योंकि ये जो इनके जो कैंडिडेट बहुत जगह से जीते थे वो ऐसे जीते थे कि जहां पर उतने वोटर्स ही नहीं थे, यानी उनको इतने वोटों से वो जीत गए थे जितने कि वहां पर वोटर्स ही नहीं थे। जब ये बात पाकिस्तान में फैली तो फिर और बवाल शुरू हो गया। तब जब बवाल हुआ तो फिर से एक बार जो है सेना ने दखल दिया कि भैया ऐसे कैसे हो सकता है, इतने तो यहाँ पर वोटर नहीं है, तो फिर तुमको इतनी वोट मिले कैसे। तो कुल मिलाकर के इनकी जो कहानी है, यानी ये जो झूठ का पुलिंदा जो फैलाना चाह रहे थे वो फेल हो गया और भुट्टो को जो है गिरफ्तार कर लिया गया और वहां पर तख्ता पलट दोबारा से, यानी दोबारा से सेना का शासन हो गया। तो यहां पर क्या होता है, भुट्टो गिरफ्तार और फिर सेना का शासन, यानी कि तख्ता पलट। यह आपने देखा पार्ट वन। पाकिस्तान की बर्बादी की कहानी आगे भी चलती रहेगी, लेकिन उसके लिए आपको देखना पड़ेगा पार्ट टू। पार्ट टू में हम आपको बताएंगे 1977 के बाद, यानी कि तख्ता पलट के बाद कैसे क्या हुआ, पाकिस्तान में कैसे राजनीति बदलती चली गई, लेकिन जो बर्बादी का दौर है ना वो लगातार चलता रहा। वो आप देखिए पार्ट टू में, लिंक आपको नीचे मिल जाएगा और एंड स्क्रीन में भी आपको लिंक दिखाई देगा।